सस्टिकाल जी, नमस्कार जी को किन मन जी स्टाइल में आज आपका फिर से स्वागत है आज हम आपको पंजाबी स्टाइल से अलु की टिकी बनाना बताएंगे जो कि बनाना बहुत असान है जो 5-7 मिनट में टिकी बिल्कुल तैयार हो जाती है इसके लिए मैंने लिए हैं दो उबले हुए आलू जो अभी मैं बाउल में डाली हूँ और इसको मैश करने लगी हूँ इसको अच्छे से मैश करेंगे ताकि इसमें कोई भी दाना सा न रहे अब इसमें एक चताई चमच हम नमक डालेंगे नमक हमने इसलिए कम थोड़ा रखा है क्योंकि हमने जो पीठी बनानी है उसमें भी हमने नमक डालना है अब इसको अच्छे से मैश करेंगे अब चार चमच इसमें अरा रूट डालेंगे मेरे पास अरा रूट था मैंने अरा रूट डाल दिया आप कौन फलर डाल सकते हैं ब्रेट क्रम्स हों तो आप वो भी डाल सकते हैं जो भी आपके पास तीजू से आप जे टिकी बना सकते हैं देखिया आलूओं में अरा रूट बहुत अच्छे से मिक्स हो गया, इसको हम थोड़ा सा चेक करेंगे, थोड़ा सा हम लेंगे, इसके एक बॉल बनाएंगे, जो देखिया हमारे हाथ को बिल्कुल नहीं चिपप करेंगे, इसका मतलर मारा डो बिल्कुल तयार है, अब इसको हम एक तरफ रख लेंगे और पिठी त्यार कर लेंगे, इसके लिए हम कड़ाई लेंगे, कड़ाई में थोड़ा सा ओयल डालेंगे, तेल गरम होने पे इसमें हिंग डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे, कद्दू कस किया हुआ प्याज और रद रख डालेंगे, मैंने प्या मैंने रात को भीगो के रक लील थी आप इसको अच्छे से फ्राइ कर लेंगे चे देखिया हमारी दाल कितने अच्छे से फ्राइ हो गई है अब इसमें हम नमक्स अदह नुसार कलदी अदह चमछ अदह चमछ देगी मिर्च ह्धा चमछ गरम मसाला डालेंगे थोड़ा सम पानी भी डाल लेंगे तांके मसाला नीचे कड़ाई में न लगे ये देखे हैं मारा मसाला बिल्कुल तियार हो गया बिसको हमें कटोरी में निकाल लेंगे आये अब हम टिकी बनाते हैं ये आलों के डो से हमारी चार टिकी बनेंगे इसलिए हम इसको बराबर चार हिसों में बांट लेंगे और इसके बॉल बनाएंगे बॉल बनाने के बाद आप इसमें हम दाल की पीठी डालेंगे इस तरीके से हमारी ये टिकी बिल्कुल कच्ची टिकी बिल्कुल तियार हो गई है अब ऐसे हम बाकी बॉल में भी ये पीठी भर के टिकी तियार कर लेंगे क्योंकि आज कल जैसा महौल चल रहा है हम बजार से कुछ नहीं खा सकते हैं इसलिए हम इसको घर में ही बनाएंगे ये बहुत स्वाधिश्ट और बहुत जल्दी बन जाती है ये कुरकुरी भी होती है इसको बड़े बच्चे सब पसंद करते हैं लीजिए बातों बातों में आज हमारी चारों कच्ची टिकी त्यार हो गएंगे आए अब हम अपनी नौन स्टिक पैन में दो से तीन चमच उयल डालके अपनी सारी टिक्कियां फ्राइ करेंगे ये देखे हमारी टिक्की के उपर गॉल्डन ब्राउन कलर आ गया है अब इसको हम निकाल लेंगे ये देखे है अब इसको हम ऐसे बीच में से काट लेंगे और दुबारा फिर से फ्राइ करेंगे और ये टिक्की ऐसी है कि इसको हम दो दिन स्टोर भी कर सकते हैं जब हमने खाना हो इसको बीच में से काटिए और फिर दोबारा फ्राई करिए ताकि अंदर से कुछ कच्छा परना रहे आईए अब इसको हम फ्राई करते हैं जब तक हमारी टिकी फ्राई हो रही है तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राईब कीजिए बेल आइकन को दुबाईए ताकि मेरी और वीडियोस आपके पास आती रहें यह देखे है हमारी टिकी बहुत अच्छे से फ्राई हो गी है आप इसको हम खाने के लिए गार्निश करेंगे आप इसमें हम सबसे पहले देहीं डालेंगे और ज़े चटनिया इमली की और धनिया पदिने की पहले हम इमली की चटनि डालेंगे फिर ज़े धनिया की चटनि डालेंगे टिकी को चटपटा बनाने के लिए हम इसके उपर थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे और चाट मसाला डालेंगे इससे इसका टेस्ट बहुत चटपटा हो जाता है अब इसके उपर हम कटा हुआ प्याज भी डालेंगे ये लिजे हमारी पंजाबी स्टाइल की पीठी वाली टिकी विल्कुल तियारे खाने के लिए अब आम इसको खाएंगे अगर हमारी जे वीडियो आपको पसंद आए हो तो इसको लाइक कीजिए शेर कीजिए और कमेंट करके बताएए आपको कौन-कौन सी रेस्पी और चाहिए